आप देख रहे हैं इंठिया न्यूम्स आपके साथ मैं हूँ रशना बंसल शुरवात बड़ी खबर के साथ करें हैं बड़ी खबर हिंदुस्तान के लिहाज से अच्छी और रहाद की खबर है भारत में एक और विदेशी वैक्सीन को मंजूरी दे दी गई है जॉंसन और जॉंसन की वैक्सीन को मंजूरी मिली है सिंगल खुराक वाली जॉंसन की वैक्सीन को मंजूरी दे दी गई है खुद स्वास्तमंत्री ने ट्वीट करके इसकी जानकारी दी है मतलब जो वैक्सीन की कमी या फिर किल्लत किसी किसी राज्ये में कहीं कहीं vaccination center पर महसूस हो रही थी उसके लिहाद से ये अच्छी खबर है एक और vaccine जब हिंदुस्तान भी आएगी तो vaccine की किल्लत भी दूर होगी जादा से जादा लोगों को vaccine लग भी पाएगी इसी भी Johnson & Johnson की vaccine को हिंदुस्तान में मन्जूरी मिल गई है और स्वासमंत्री अपकी तरफ से इसकी जानकारी दी भी गई है ट्वीट के सरिये बड़ी बात ये कि single dose वाली ये vaccine होगी मतलब अभी तक जो दो दोज लेने हो रहे थे कोवी शीलिया को vaccine के या फिर स्पूतनिक वी के उनके दो डोज डगने थे लेकिन एक ही dose में काम होगा Johnson & Johnson vaccine जो कि single dose वाली vaccine है मतलब इसमें ये सरदर्थी आपको नहीं होगी कि पहली dose ले ली है, दूसरी dose लेनी है single खुराक वाली, single dose वाली ये Johnson की vaccine हिंदुस्तान में इसे मंज़ूरी दी गई है पास्तान मंज़ी की तरफ से ये जानकारी ने गई है